अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप वेब ब्राउजर में इस एड्रेस को एंटर करके मेरे चैनल तक पहुंच सकते हैं और सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके जो भी मैं लेटेस वीडियो अपलोड करता हूँ उसकी इंफॉरमेशन आप अपने मेल बॉक् सकते हैं इसके इलावा जब आप वीडियो देख रहे होते हैं तो यहां पर भी सब्सक्राइब बटन है इसको क्लिक करके भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप मेरे साथ ट्वीटर या फेस्बुक से कनेक्ट होना चाहते हैं और लेटेस इंफॉरमेशन चाहते हैं ब्लॉक तक बहुँ सकते हैं और यहां से क्रॉल डाउन करके देखे किसी भी लिंक को क्लिक करके आप कोई भी वीडियो वाच कर सकते हैं तो इस शॉर्ट मैसेज के बाद चलिए वीडियो को कॉन्टिन्यू करते हैं हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम जगविंदर है चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं सिस्को राउटर्स के बूट सीक्विंस के बारे में यानि के सिस्को राउटर्स अपने बूटिंग के दौरान क्या-क्या स्टेप्स परफॉर्म करते हैं सिस्को राउटर्स के बूट अप सीक्विंस को कुछ स्टेप्स में डिवाइड किया जा सकता है जैसे पोस्ट, बूट स्ट्रेप कोड को लोड और रन करना, इंटरनेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम या सिस्को आईउएज को ढूड़ना और उसे लोड करना, और इसके बाद मजे से सिस्को आईउएज को रन करना चलिए इस पूरे प्रोसेस को एक एनिमेशन से समझते हैं सिस्को राउटर जैसे ही पावर आउन होते हैं, तो पावर आउन होने के इमिजेटली बात, सबसे पहले पावर आउन सेल्फ टेस्ट होता है, यानि कि पोस्ट Post में Cisco router के बहुत सारे routine checks होते हैं जिसमें उसके RAM, NVRAM, checks के इलावा उसके और hardware को भी check किया जाता है कि Cisco router ठीक से work कर भी बाएगा या नहीं एक बार post complete होने के बाद bootstrap code load होता है bootstrap code एक mini program है जिसकी help से Cisco router के booting process के आगे कि steps perform होते हैं bootstrap code या bootstrap program Cisco IOS या internet work operating system को ढूढ़ने की कोशिश करता है Cisco IOS तीन locations पे हो सकता है पहला है flash memory, दूसरा TFTP server या फिर ROM Cisco router का IOS कहां से load करना है इसके लिए bootstrap program configuration register का सहारा लेता है configuration register भी एक file है जिसमें ये information होती है कि Cisco IOS को सबसे पहले कहां ढूढ़ा जाए flash memory में, TFTP server में या ROM में configuration register की default value 2102 होती है जो की hexadecimal में है और ये value ये indicate करती है कि Cisco IOS को सबसे पहले कहां ढूढ़ना है flash memory में, TFTP server में या ROM में इसके लिए एक और file को चेक किया जाए जिसे startup config कहा जाता है इस startup config file में administrators boot system command को use करते हुए ये define कर सकते हैं कि Cisco IOS को किस order में और कहां कहां पे find out किया जाए अगर startup config file में ये boot system command configured नहीं होती है जो की hexadecimal देखने को भी मिलता है तो by default Cisco IOS को सबसे पहले flash memory में ढूढ़ना जाता है और अगर flash memory में भी IOS image नहीं है तो उसके बाद इस sequence में next number आता है TFTP server का और TFTP server को IOS image के लिए search किया जाता है माल लिजे हमारे network में कोई TFTP server नहीं है या TFTP server के उबर भी image नहीं है तो bootstrap program ROM में से एक mini IOS को load कर लेता है ये mini IOS full flash Cisco IOS के बराबर तो नहीं होता है लेकिन कुछ administrative task perform करने के लिए इस mode को use किया जा सकता है एक पर Cisco IOS मिल जाए तो उसे load करने का काम शुरू होता है Cisco IOS को RAM या Random Access Memory में load किया जाता है एक पर Cisco IOS RAM में load हो जाए उसके बाद Cisco IOS configuration को ढूंडता है अगर आपने Cisco router के उपर पहले से कुछ configuration कर रखी है तो ऐसी configuration एक file में save होती है जिसे startup config कहा जाता है और ये file nvram में होती है यानि के non-volatile random access memory Cisco IOS इस startup config file में जो configuration है उसे भी RAM में load कर देता है लेकिन अगर उसे ये startup config file नहीं मिलती है तो router आपका setup mode में चला जाता है जो कि देखने में ऐसा होता है जैसे आपकी screen के उपर जहां पर आपसे interactive way में router को configure करने के लिए sequentially questions appear होते हैं और आप उन्हें answer करके router की configuration कर सकते हैं इस setup mode को system configuration dialogue भी बोला जाता है अगर आपके router को startup config file मिल जाती है तो router आपका user mode में चला जाता है चली question time अब मुझे आप एक question का answer दीजे आप मुझे बताइए कि startup config file की location क्या होती है आपकी options हैं आप इस question का answer next 20 seconds में नीचे comments में जरूर टाइप करें तो इस वीडियो में हमने Cisco router की boot sequence के बारे में जाना तो इस वीडियो में इतना ही thanks for listening